हलो इस्ट्ट्रेट तो आज के वीडियो में लेकिये आ चुकी है आपके लिए क्छा ग्याहा वी का कैमेस्ट्री का पिपर यानि की रसियांसास्त का पिपर जो की हमें सत्तर नंबर का आया हुआ इस्टुरेंट तो इस्टुरेंट आज के इस वीडियो में आपको solution प्रबाइट कराने वाली हो आपको तो इस्टुरेंट आपको बिना के सारी questions को दिखाकर एक वीडियो बनाया हुआ है आप जाके देख सकते हैं तो हम अब answers देखते हैं तो हमारा प्रस नमबर पहला है सहीं विकल्प चुनकल लिखिए तो हमारा पहला question निमने में से किसमे अनुओ की संख्या सरवादिक होगी तो इसका answer जाएगा 45 ग्राम ग्लुकोज अब दूसरा है चुम्ब की कॉंटम संख्या संबंदित है तो इसका answer जाएगा अभी विन्याज अब तीसरा है समस्थानिकों में इनकी संख्या समान होती है तो इसका answer जाएगा proton अब चोहता है electron बंदूता सरवादिक किसकी होगी तो chlorine की electron बंदूता सरवादिक होती है और रिंविदूता fluorine की अधिक होती है इसका answer जाएगा 26 अब हमारा है next question एमो सिद्धान तनुस्वाद जीरो टू आयन में प्रतिबंदित electron यूगमंग की संक्या तो आज मैं आप सबको बहुती बड़ी application के वारे में बताना चाहती हूं जो डेली हंट द्वारा बनाई गई है इस साल डेली लान ने आई स्कॉलर की स्कॉलर सिप जीतने का मौका दोस्तों इसकी सबसे बड़ी खुबी यह है कि पहली बार किसी ने बड़े सेहरों के साथ साथ छोटे सेहरों ग्रामिन भागों तक क्वालिटी एजूकेशन पहुचाने करने लिए और यहां इंग्लिस के साथ सथ हिंदी माध्या म अब यहां पर स्ट्रेंट नेक्स्ट कोश्चन है हमारा एक उत्कुरम्नी अविक्रिया में उत्प्रेरक के प्रभाव से अगर अविक्रिया बप्रतीप अविक्रिया दोनों समान रुप से प्रभावित होगी अब यहां पर हमें प्रस नमर दूसर यहां पर इंग्लिस मिडियम बालो के लिए दिया हुआ है यहां पर आपको मैंने सहीं भीकल बताया हुए आप बहां से यहां पर भी सहीं भीकल के आंसर देख सकते हो इसका अंसर जाएगा 26, इसका chlorine, इसका proton और इसका जाएगा orientation और इसका जाएगा 45 grams of glucose और इसका अंसर जाएगा 4 और इसका अंसर जाएगा only the rate of reverse reaction will be affected अब यहाँ पर आपको प्रेस नमर दूसरा दिख़रा है रिखते स्थानों की पूरती कीजिए तो हमें इसमें रिक तर्षान की पूर्ती करना शुरे, तो हमें पहला कॉशन दिया आ है बर्फ के जल में पिगणने पर entropy खालिसतान है, धनातमक है, यह रिनातमक है, तो इसका अंसर जाएगा धनातमक है अब दूसरा है किसी विल्गत निकाई की कुल उर्जा खालिस्तान लेती है तो किसी विल्गत निकाई की कुल उर्जा इस्थे लेती है तीसरा है सभी रसाइनिक बंधों का इस्थायद वह खालिस्तान की मद्ध आकर्शन बढ़ने से होता है तो electron वर नाविक के मद्ध आकरसन बढ़ने से होता है चो होता है carbon monoxide की सह सहयोजक्ता खालिस्तान है तो carbon monoxide की सह सहयोजक्ता कितनी है? तीन है अब पांचवा हमारा LCAO का पून नाम है तो liner combination of atomic orbital बंद बियोजन उर्जा बंद करम के खालिस्तान होती है समानुपाती होती है सात्वा है आदर्स गेश के दो मोल निर्वात में सुवताहप प्रशारित होते सुनने है किया गया कार्वियर अब हमारी सैंजोडी मिलाना है मैं आपको उता देती हूँ किसको किसके साथ मिलाना है तो दाब तो दाप का मात्रक क्या होता है पासकल होता है द्रबमान का मात्रक क्या होता है किलोग्राम होता है परमाणविक हाइड्रोजन धात्विक सताप सेयोजित होकर उच ताप उच्पने करता है अच्छो होता है जल का बिद्धु दप गटन देता है तो हाइड्रोजन और ऑक्सि को देखके अब प्रस नम्र चोहता है एक बाग की में उत्तर दीजिए तो पहला है एक मुक्त मुलक का नाम बताईए तो मुक्त मुलक का नाम जाएगा CS3 plus C6H5 अब दूसरा है sodium benzoate और soda lime के मिसरन को गर्म करने से बनता है तो इसका अंसरा जाएगा benzene तीसरा है घमारा नाविक किस नहीं क्या है चुइसरा है प्रेणिक प्रभाव कुसे कहते हैं पांच बाश्टर ओफ प्रेश का सूत्र तो प्लास्टर योप आप थो होता है और प्रोस्ट और कोंगी झेजर थोंसर ने अप के थोडॉट किर्णों की खोच किस ने की थी टू duż do तो मैं आपको ये वाला आंसर और ये वाला आंसर भी आपको प्रवाइट तरह देती हूँ तो स्ट्रेट प्रेंडिक प्रभाव किसे कहते हैं आपको लिख लेना है जब सासायोजी बंदो भिन तद्वों के परमानुओं के मद्ध बनता है तो साजे के इलेक्ट्रोन युग में दोनों परमानूओं या नाविकों के मद्ध में न रहकर अधिक रिंबिदूती तद्व की और विस्थापित हो जाता है जिससे अधिक रिंट बिद्धूती सम्मू पर आंसिक धनावेस तथा कम बिद्धूती सम्मू पर आंसिक धनावेस आ जाता है इस पर सिगमा बन के एलक्टोनों का अधिक रिंट बिद्धूती सम्मू की तरब इस्थापन प्रेंडिक प्रभाव कहलाता है तो आपको यहां से यहां तक लिख लेना इस्ट्रेट अब हमानेक्स जो कोश्चन था एक कोश्चन बना है नाविक इसनेही क्या है तो इसका आपको बता देती है इस्ट्रेट तो इस्ट्रेट नाविक इसनेही क्या या नाविक इसनेही अविकर्मक क्या है यह उस स्थान पर आक्नमन करते हैं जहां पर इलक्ट्रोन घनत्व कम होता है तो यहां पर आपको उदासी नावी किस नहीं अविकर्मक के और रनावी सित नावी किस नहीं अविकर्मक के एक उधारन भी लिख लेना है लिख लेना है स्चिय को उदासी नावी किस नहीं अविकर्मक होते? स्थी एच ओ है आर ओएच आरो और इनल को यहां से लेकर यह तक उतालेना है थो अजुए तो स्ट्रेट यहां पर हमारे और मैंने आपको प्रे económ стать प्रोछ किस नहीं के answer solve करा दिये student में अब हमारा प्रस नमर पांचवा है सिमान्त अविकारक क्या है अथ्वा मोल संकल्पना क्या है तो इसके आंसर में आपको नेक्ट्ट्ट वीडियों प्रवाइड कराओंगी सारे के सारे QUESTION के तो मैं आपको सारी सारी कोश्टन दिखा देटें जिससे आप खुद भी पढ़ सको अब यहां पर कोश्टन से देख सकते हैं तो मैं आपको सारी सारी कोश्टन दिखा दिए स्टुएंट यदि आपको मेरा यह वीडियो पसंद रहे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब पहना ना भूले स्टुएंट और यदि आपको इसका अंसर का पीडिएफ चाहिए तो आप में टेल्ग्राम चैनल को जोईन कर सकत है में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए हुई है आप टेलिग्राम चैनल को जोईन कर लीजिए और आगे के आंसर में आपको नेक्स वीडियो में जल्द ही प्रोवाइट करा दूंगी जिससे आप जल्दी से जल्द पर सके तो आप अभी तक अपने सरफ से भी सार एक सारे आंसर लेके आने वाली हूँ थांक्यू फर बहुचे